यहाँ पे जो मैंने पहले लिखा हुआ है वो ये है कि जो आपने डेरिवेटिव में भी पढ़ा था कि अगर कोई कोफिशिएंट फंक्शन के साथ मल्टीप्लाई, कोफिशिएंट ऑब्वियसली फंक्शन के साथ मल्टीप्लाई होता है। अच्छा वर्ड ये होगा कि अगर कांस्टेंट कोई फंक्शन के साथ मल्टीप्लाई की फॉर्म में लिखा हुआ है तो आप क्या करते हो, उस कांस्टेंट को इंटीग्रल से बाहर कर देते हो और फंक्शन को आप इंटीग्रेट कर देते हो। जस्ट लाइक आपने डेरिवेटिव में पढ़ा था कि अगर कोई भी कांस्टेंट आ रहा है तो आप क्या करोगे, उस कांस्टेंट को बाहर कर दोगे और फंक्शन का डेरिवेटिव ले लोगे। दूसरे रूल की बात की जाए, शुरू के दो तो बहुत बेसिक्स हैं। वो ये है कि अगर कोई भी दो फंक्शन ऐड हो रहे हैं या कोई भी दो फंक्शन सब्ट्रैक्ट हो रहे हैं, उसके बाद आपने उसका इंटीग्रल लेना है, तो आप क्या करो, ये बराबर है कि आप दोनों फंक्शन का पहले इंटीग्रल लो, जो भी इनका आंसर है उनको आपस में ऐड और सब्ट्रैक्ट कर दो। जैसे आपने डेरिवेटिव में और लिमिट इन सब में ये कॉमन प्रॉपर्टी है। ये है असल चीज़ जिस पे आपकी इंटीग्रेशन पूरी खड़ी हुई है, और वो क्या है, इसको आप बोलते हो पावर रूल। पावर रूल क्या होता है, आप ज़रा समझ लो। इंटीग्रेशन में पावर रूल ये होता है कि अगर आपके पास एक फंक्शन मौजूद है, ठीक है, और फंक्शन की कोई भी पावर मौजूद है एन, शर्त यह है पावर रूल की कि जो भी फंक्शन है, जिसको आप बेस भी बोल सकते हो कि बेस है और ऊपर पावर है, तो बेस का डेरिवेटिव साथ में मौजूद होना चाहिए। अगर बेस का डेरिवेटिव साथ में मौजूद है तब आप पावर रूल अप्लाई करोगे। डेरिवेटिव में आपने पावर रूल पढ़ा था, उसमें बस एक ही शर्त थी कि ओवरऑल फंक्शन की पावर होनी चाहिए, आप उसको डिफ्रेंशिएट कर दोगे, ठीक है। उसके डिफ्रेंशिएशन में आप क्या करते थे, पावर पहले लाते थे, पावर में से वन लेस करते थे, उसके बाद बेस का डेरिवेटिव लेते थे। अब ये रिवर्स प्रोसेस है। पहले हम डेरिवेटिव में आंसर में बेस का डेरिवेटिव ले रहे होते थे ना, कि जैसे x प्लस वन का होल स्क्वायर है तो पहले आप पावर रूल लगाओगे, टू पहले लाओगे, टू में से वन कम करोगे, फिर जो बेस x प्लस वन है उसका डेरिवेटिव लेते थे। अब इंटीग्रेशन उसका रिवर्स है ना, तो यही आप पहले डेरिवेटिव ले रहे होते हो, उसमें बाद में लेते थे, यहाँ पे आप पहले ले रहे होते हो। दूसरी चीज़, उसमें आप पावर रूल में माइनस वन करते थे, इंटीग्रेशन में आप क्या करते हो, प्लस वन करते हो। यहाँ से आपको समझ आएगा एक दूसरे के ये रिवर्स है। बहरहाल इंटीग्रेशन में डेरिवेटिव में बस एक ही शर्त थी कि बेस एक फंक्शन है और उसकी ओवरऑल पावर होनी चाहिए, आप उसको डिफ्रेंशिएट कर दिया करते थे थ्रू पावर रूल। इंटीग्रेशन में शर्त यह है कि बेस ओवरऑल पावर तो होनी चाहिए, ये तो पहली शर्त है कि आपके पास पूरा फंक्शन है उसकी ओवरऑल पावर मौजूद है। साथ एक और शर्त भी है कि जो बेस है उसका डेरिवेटिव भी साथ मौजूद होना चाहिए। अगर मौजूद है तो आप फॉर्मूला अप्लाई करोगे, और फॉर्मूला क्या है, उस फंक्शन की पावर जो भी है उसमें वन ऐड करोगे, जो ऊपर पावर है सेम नीचे डिवाइड कर दोगे उससे, plus c constant of integration apply कर दोगे। यहाँ पे एक चीज़ का ध्यान रखना, एन कोई भी नंबर हो सकता है सिवाय माइनस वन के, माइनस वन नहीं हो सकता। अब क्यों नहीं हो सकता, उसकी सिंपल रीजन ये है कि अगर एन माइनस वन हुआ तो नीचे डिनोमिनेटर क्या हो जाएगा, माइनस वन प्लस वन जीरो के बराबर हो जाएगा। डिनोमिनेटर जीरो हो गया, इसका मतलब आपकी फ्रैक्शन अनडिफाइन हो जाएगी, जो कि मसला है। That's why power rule n equal to minus one पे वर्क नहीं कर रहा। मैं ज़रा एक एल एन वाला भी आपको बताऊंगा, क्योंकि जब ये वर्क नहीं करता तो फिर हम एल एन वाला यूज़ कर रहे होते हैं, तो ये वाली चीज़ मैं आप लोगों को थोड़ी देर बाद भी बताऊंगा।
यह है पूरा कंप्लीट पावर रूल भाई। बेस का डेरिवेटिव साथ होगा तो आप ये पावर रूल अप्लाई कर दोगे। अब कुछ एग्जाम्पल हम डिस्कस करते हैं और ज़रा उनको देखते हैं कि किस तरीके से आप उनको सॉल्व करोगे। सबसे पहले एग्जाम्पल है, बहुत बेसिक से मैं स्टार्ट करता हूँ, एक्स क्यूब डी एक्स, ठीक है। अब यहाँ पे अगर आप देखो आ, पावर थ्री है, बेस क्या है यहाँ पे एक्स, एक्स का डेरिवेटिव क्या होता है, वन के बराबर होता है। वन यहाँ पे मौजूद है, इग्नोर कर दो, इग्नोर नहीं मतलब बेस का डेरिवेटिव साथ मौजूद है ना तो पावर रूल लगा दो, ठीक है। तो एक्स क्यूब डी एक्स पे जब आप पावर रूल लगाओगे तो थ्री में वन ऐड करो फोर, जो ऊपर पावर है सेम नीचे आ जाएगी, plus c constant of integration. तो एक्स वाला जब भी आ जाए, एक्स की कोई भी पावर हो तो बड़ा ईजी होता है, आप पावर में वन ऐड करो उसी से डिवाइड कर दो, ठीक है। अब दूसरी एग्जांपल डिस्कस करते हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है square root x plus one और उसका आपने इंटीग्रल लेना है, ठीक है। स्क्वायर रूट लिखोगे लाइफ मुश्किल होगी, पावर की फॉर्म में लिखो लाइफ आसान हो जाएगी। तो x plus one whole power one upon two d x. भाई यहाँ पे मैंने दो शर्त बताई थी कि एक तो ओवरऑल फंक्शन की पावर मौजूद होनी चाहिए, ठीक है, और उसके बेस का डेरिवेटिव साथ होना चाहिए। पावर मौजूद है वन अपॉन टू, बेस है एक्स प्लस वन, वन का डेरिवेटिव जीरो, एक्स का डेरिवेटिव वन मौजूद है साथ, पावर रूल लगा दो, पावर में वन ऐड करो, वन ओवर टू में जब आप वन ऐड करोगे थ्री ओवर टू आएगा, नीचे भी थ्री ओवर टू आ जाएगा, plus c constant of integration आ जाएगी। थ्री की बात करते हैं, ठीक है जी। अच्छा यहाँ पे अगर आप देखो, इसको मैं इस तरह भी लिख सकता हूँ, लिखने का तरीका अलग है। जैसे one plus x square tangent inverse के नीचे था, मैंने साइड पे करके लिख दिया, बात तो एक ही है वो, तो इस पे भी वही कॉन्सेप्ट है। अच्छा ये कंफ्यूजन, ये कॉन्सेप्ट जहन में रखना भाई कि ये माइनस वन पावर नहीं है, ये स्टूडेंट बहुत गलती कर रहे होते हैं। माइनस वन यहाँ पे पावर नहीं है, इनवर्स टेंजेंट फंक्शन को शो कर रहा है यहाँ पे। अगर आप पावर की बात करो तो पावर यहाँ पे क्या है, वन के बराबर है, तो इस चीज़ को जहन में रखना आप लोग। तो यहाँ पे भी आप पावर रूल लगाओगे, मैंने इसको पावर की फॉर्म में कन्वर्ट कर दिया, पावर यहाँ पे वन है, बेस यहाँ पे क्या है, टेंजेंट इनवर्स, टेंजेंट इनवर्स का डेरिवेटिव होता है one over one plus x square, जो बेस है कंप्लीट डेरिवेटिव साथ मौजूद है, तो आंसर क्या होगा, वही पावर रूल लगाओ। पहले पावर वन थी, वन में वन ऐड करो टू हो जाएगा, सेम नीचे भी two plus c constant of integration. तो भाई बेस का डेरिवेटिव साथ होना चाहिए, बात खत्म, सवाल खुद ही सॉल्व हो जाएगा। उसके बाद फिर हम कंसीडर करते हैं एक और एग्जाम्पल, और वो है L N five x divided by five x d x.
अब अगेन वही बात है, आपने यहाँ पे देखना है एल एन, एल एन के ऊपर भी, एल एन के ऊपर भी अगर आप देखो कंसीडर करो तो पावर वन मौजूद है इसके अंदर। बेस क्या बनेगा, बेस बनेगा L N five x. L N five x का पहले डेरिवेटिव निकालो। मैंने बताया था एल एन के बाद जो भी चीज़ लिखी होती है, मैं डेरिवेटिव का तरीका बता रहा हूँ कि एल एन फाइव एक्स का डेरिवेटिव क्या होगा कि एल एन के बाद जो भी चीज़ लिखी हुई है वो आप डिनोमिनेटर में ले जाओ, ठीक है। डिनोमिनेटर में जो है उसका मतलब जो लिखा हुआ था उसको डिनोमिनेटर में ले गए और ऊपर आप क्या कर दो, उस चीज़ का डेरिवेटिव ले लो। तो फाइव एक्स का डेरिवेटिव क्या हो जाएगा, फाइव हो जाएगा। जो लिखा हुआ था उसको डिनोमिनेटर में ले गए और जो इधर मौजूद था न्यूमरेटर में आपने उसका डेरिवेटिव ले लिया। ये मैंने डेरिवेटिव में काफ़ी बताया था तो दोबारा मैं डिटेल में जाऊंगा नहीं। फाइव से फाइव कैंसिल, तो यहाँ से आपने ऑब्जर्व किया कि एल एन फाइव एक्स का डेरिवेटिव क्या है, वन अपॉन एक्स है। अब इसको आप थोड़ा टेढ़ा मेढ़ा करके लिख लो। वन अपॉन फाइव एक्स को मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ, बात अगेन वही है। अब एल एन फाइव एक्स का डेरिवेटिव है वन अपॉन एक्स। मैंने बताया है इस चीज़ को जहन में रखना, जो फालतू चीज़ है वो आप इंटीग्रल में नहीं रखते, आप इंटीग्रल में वही चीज़ रखते हो जिसकी आपको ज़रूरत है। फालतू चीज़ों को आप बाहर निकाल देते हो अगर वो कांस्टेंट है। अगर वो वेरिएबल है तो आप बाहर भी निकाल सकते हैं, फिर हम उसमें देखेंगे हम क्या करते हैं, लेकिन फालतू चीज़ों को आपने इंटीग्रल में नहीं रखना। अब यहाँ पे वन अपॉन एक्स जो है ये काम का है, ये फाइव जो है ये हमारे काम का नहीं है, तो क्या करो इस फाइव को आप बाहर निकाल दो, तो ये फाइव यहाँ पे बाहर आ गया। अब देखो जो बेस है डेरिवेटिव साथ मौजूद है, पावर रूल लगा दो। अच्छा ये वन अपॉन फाइव आ जाएगा अपने आ, अपनी जगह पे आ जाएगा, इस पे पावर रूल लगाओ, पावर टू हो जाएगी, नीचे भी टू प्लस सी, टू को फाइव से मल्टीप्लाई कर देना टेन हो जाएगा। इस तरीके से आप पावर रूल अप्लाई करोगे। अब इसकी ज़रा बात करते हैं, one plus square root x twenty over square root x d x. अब यहाँ पे अगर आप फंक्शन देखो, सॉरी बेस देखो, ये बेस है, ठीक है। वन का डेरिवेटिव तो जीरो, रूट एक्स का डेरिवेटिव क्या होगा, one upon two root x, ठीक है। तो आपको यहाँ पे साइड पे क्या चाहिए, one upon two root x चाहिए। अब थोड़ा तोड़ मोड़ के लिखते हैं इसको, ये रूट एक्स जो है ना इसको साइड पे लिख दो इस तरह, ठीक है। आपको बेस का डेरिवेटिव क्या चाहिए, one upon two root x, और मौजूद क्या है, वन अपॉन रूट एक्स। इसका मतलब टू की कमी है, तो नंबर से आप मल्टीप्लाई डिवाइड कर सकते हो इंटीग्रेशन में। जो आप डिवाइड करवा रहे हो टू वो नीचे लिख दो, मल्टीप्लाई वाला टू यहाँ पे लिख दो, ठीक है। टू वन से मल्टीप्लाई होकर टू हो जाएगा। लेकिन आ, मैंने वही बात बताई हुई है, जो काम की चीज़ होती है वो रखते हो, फालतू को आप इंटीग्रल से बाहर कर देते हो। तो ऊपर वाला टू जो है इसकी कोई सिग्निफिकेंस नहीं है, फालतू है, तो यहाँ रखने अलाउ नहीं है। आप क्या करो, इस टू को बाहर कर दो। अब देखो जो बेस है उसका कंप्लीट डेरिवेटिव साथ मौजूद है, तो आप पावर रूल लगा दो। ये टू जो है ये अपनी जगह पे आ जाएगा, ट्वेंटी के अंदर वन ऐड करो ट्वेंटी वन, नीचे भी twenty one plus c constant of integration आ जाएगा।
अच्छा जी, उसके बाद लिखा हुआ है sine x cos x d x. ये मैंने लास्ट लेक्चर में भी आपको एग्जाम्पल दी थी कि इसके दो आंसर हैं, ज़रा वो देख लेना कि दोनों आंसर आए कहाँ से। एक इसको लिखने का तरीका ये है, एक इसको लिखने का तरीका ये है। भाई दोनों चीज़ें सेम ही हैं, इनमें कोई डिफरेंस है आपस में? नहीं। इसको आप इस तरीके से लिखो, इसकी पावर वन कर लो और यहाँ पे कॉस एक्स की पावर वन कर लो, ठीक है। तो जब आप इस फॉर्म में लिखोगे तो बेस यहाँ पे क्या है, साइन। बेस का डेरिवेटिव साथ मौजूद होना चाहिए। साइन का डेरिवेटिव क्या है, कॉस, साथ मौजूद है, पावर रूल लगा दो, वन ऐड करो टू, तो साइन स्क्वायर और जो पावर थी वो नीचे भी आ गई, plus c constant of integration. तो मैंने बताया था इसका एक आंसर ये भी हो सकता है। अच्छा जी, अगर आप रिवर्स कर दो, कॉस मैंने पहले लिखा, साइन बाद में लिखा, तो अब बेस क्या है, कॉस। कॉस का डेरिवेटिव होता है माइनस साइन, तो यहाँ पे आपको साइन नहीं बल्कि माइनस साइन चाहिए, ठीक है। अब क्या करोगे ज़रा वो हम देखते हैं। पहले तो जस्ट साइन एक्स ये मौजूद है ना, अभी तो मैंने कोई चेंजिंग नहीं की। आपको यहाँ पे साइन के साथ क्या चाहिए, माइनस वन चाहिए, या आप माइनस बोल दो, माइनस चाहिए। माइनस कैसे लाओगे आप, माइनस से अंदर भी माइनस लगा दो, बाहर भी एक माइनस लगा दो। देखो जब आप अपनी तरफ से कोई भी काम करते हो तो आपको अलाउ होता है, लेकिन आपने कुछ चेंजिंग नहीं करनी होती। आपने इस तरीके से करना होता है कि आपका जो ओरिजिनल चीज़ है वो वैसी रहेगी। अब अंदर नेगेटिव और बाहर नेगेटिव लगाया, इससे कोई फ़र्क पड़ा नहीं। नेगेटिव नेगेटिव मल्टीप्लाई होंगे दोबारा पॉजिटिव हो जाएगा, वही आपका ओरिजिनल इंटीग्रल होगा। तो मैंने अपने मकसद के लिए यहाँ पे मुझे माइनस चाहिए था तो मुझे यहाँ भी लिखना पड़ा और मुझे बाहर भी लिखना पड़ा, ठीक है। अब देखो बेस कॉस जो है उसका डेरिवेटिव माइनस साइन साथ मौजूद है, तो अब आप पावर रूल लगा दो, ये माइनस अपनी जगह पे आ जाएगा, वन में ऐड करो टू हो जाएगा, नीचे भी two plus c constant of integration आ जाएगा। तो इस तरीके से मैंने बताया था इसका ये आंसर भी ठीक है, इसका ये आंसर भी ठीक है। डेफिनेट सेम होगा, सॉरी इनडेफिनेट इनका सेम है। अगर यहाँ पे मैं कोई लिमिट लगा देता ना जीरो से लेके लेट से पाई बाय थ्री, अब इन दोनों का आंसर सेम हो जाएगा, करके देख लेना आप लोग। तो यहाँ पे मैंने छह एग्जाम्पल दे के काफ़ी चीज़ें आप लोगों को समझा दी हैं कि अगर सिंपल हो तो किस तरह करोगे, अगर कोई फालतू चीज़ है तो उसको बाहर निकाल दोगे, अगर कोई चीज़ ऐड कर, मतलब अगर आपको कोई चीज़ चाहिए तो आप मल्टीप्लाई डिवाइड कर देते हो, और जैसे माइनस चाहिए था तो आपने अपनी तरफ से माइनस कर दिया सब। तो ये सब चीज़ें मैंने कवर करवा दी हैं, बाकी कुछ एमसीक्यूज़ में भी जो भी आ जाएंगे वो हम कर लेंगे। तो इस टॉपिक को ज़रा हम ख़त्म कर देते हैं। तो जो तीसरा रूल था ना पावर रूल, वो मैंने आप लोगों को डिटेल में समझा दिया। अब पावर रूल और एक और ये वाला रूल जो है ये काफ़ी मिलते जुलते हैं, मैं बता दूंगा आज, कन्फ्यूजन आप लोगों की हल कर दूंगा कि किस तरीके से आप लोग इसमें डिफ्रेंशिएट करोगे। सबसे पहले समझ लो रूल है क्या ये। भाई ये रूल कहता है कि अगर डिनोमिनेटर में एक फंक्शन मौजूद है और उसका डेरिवेटिव न्यूमरेटर के अंदर है, डिनोमिनेटर में अगर कोई फंक्शन मौजूद है और उस फंक्शन का डेरिवेटिव न्यूमरेटर में मौजूद है, तो आप क्या, इसका आंसर क्या होगा, इसका आंसर होगा एल एन, जो भी फंक्शन मौजूद था f of x plus c constant of integration. ज़रा कंसीडर करते हैं पहले एग्जाम्पल।
अच्छा, पहले एग्जाम्पल में लिखा हुआ है one upon x l n x d x लिखा हुआ है, ठीक है। अब डिनोमिनेटर में अगर आप पूरे एक्स, देखो आपको थोड़ा स्मार्ट बनना पड़ेगा, लकीर के फकीर नहीं बन सकते आप। अगर आप पूरे फंक्शन को कंसीडर करोगे एक्स एल एन एक्स को, यार पॉसिबल ही नहीं है कि इसका डेरिवेटिव न्यूमरेटर में हो। न्यूमरेटर में बेचारा वन मौजूद है। अगर आप इसका डेरिवेटिव निकालो तो इसका डेरिवेटिव आएगा l n x plus one. ये ऊपर है क्या? पॉसिबल ही नहीं है। इस पूरी चीज़ का derivative l n x plus one है, ऊपर कैसे आएगा? तो इसका मतलब आपको थोड़ा स्मार्ट बनना पड़ेगा। स्मार्ट इन द सेंस कि आप इसको इस तरह लिखो, ऊपर लिख दो one upon x divided by l n x, कोई चेंजिंग नहीं किया आपने, एज इट इज आपने वैसे ही लिखा हुआ है। वन अपॉन एक्स ऊपर लिखो या इस एक्स को एल एन एक्स के साथ मल्टीप्लाई करो, बात एक ही है। बेसिक मैथमेटिक्स है, मेरे ख्याल नहीं है कि आपको डिटेल में ये बात समझाऊं मैं। ये दोनों चीज़ें जो हैं ये बराबर होती हैं। इस तरह लिखने से आपको एक फ़ायदा हो गया। जब यहाँ पे x था तो आपको इतना मज़ा नहीं आ रहा था, आप रूल अप्लाई नहीं कर पा रहे थे, लेकिन अब आप अप्लाई कर सकते हो। अब डिनोमिनेटर में क्या है, एल एन एक्स। इस रूल के लिए क्या होना चाहिए, इसका डेरिवेटिव न्यूमरेटर में होना चाहिए। एल एन एक्स का डेरिवेटिव वन अपॉन एक्स जो कि न्यूमरेटर में मौजूद है, ठीक है। तो जो डिनोमिनेटर है डेरिवेटिव मौजूद है न्यूमरेटर में, तो इसका आंसर क्या होगा, एल एन फंक्शन। फंक्शन यहाँ पे क्या है, एल एन एक्स है, प्लस सी कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन आ जाएगा। तो आपको हल्की फुल्की चेंजिंग करनी पड़ेगी, हालांकि मैंने कुछ किया नहीं है, जो लिखा हुआ था मैंने हल्का मुल्का उसको तोड़ा है बस, और कुछ भी नहीं किया मैंने, और आपका सवाल सॉल्व हो गया। तो इतनी चीज़ के लिए आपको तैयार रहना है। ये जो है ना, ये तो हलवा दिया हुआ है और ऐसे नॉर्मली आते भी नहीं है, पता नहीं मैंने क्यों एग्जाम्पल दिया है, लेकिन ये तो हलवा है पूरा। कैसे कि भाई नीचे x है ना, x का डेरिवेटिव वन मौजूद है ऊपर, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, l n x plus c constant of integration. और इसको आप डिफरेंट अप्रोच से भी देख सकते हो, जो मैंने लास्ट क्लास में बताई थी। इसको ये वन अपॉन एक्स है ना, तो इसको आप इस तरह सोचो कि वन अपॉन एक्स का आपने इंटीग्रल लेना है। आप ये सोचो वन अपॉन एक्स किसका डेरिवेटिव है, वन अपॉन एक्स डेरिवेटिव होता है एल एन एक्स का, एल एन एक्स आ गया। तो डिफरेंट अप्रोच से भी अगर जाओगे तो आपको समझ आ जाएगा कि ये एल एन एक्स इसका आंसर है। अच्छा, इसमें एग्जाम्पल में आ, मैंने आ, याद आ गया कि मैंने क्यों ली थी, हालांकि बहुत ईजी है, लेकिन एक कॉन्सेप्ट मैं क्लियर कर रहा हूँ यहाँ पे, जो मैंने पहले भी अभी बताया था कि स्टूडेंट, एक तो ये तरीका जो मैं सॉल्व करवा रहा हूँ, स्टूडेंट जब खुद करेंगे ना वो इस तरीके से भी करेंगे इसको कि वो एक्स को ऊपर ले जाएंगे, एक्स की पावर क्या हो जाएगी माइनस वन, यहाँ पे वो पावर रूल लगाएंगे। तो मैंने बताया था माइनस वन जब पावर हो तो पावर रूल वर्क नहीं कर रहा होता, वो आप देख भी सकते हो, ठीक है। पावर में वन ऐड करते हो ना, ऊपर भी वन ऐड करोगे नीचे भी। अच्छा, ऊपर तो ये हो जाएगा x की पावर जीरो, जो कि मसला नहीं है, x की पावर जीरो वन हो जाएगा, लेकिन नीचे जीरो आ गया, जिसकी वजह से ये क्या हो गया, अनडिफाइन हो गया। इसका मतलब इस पे आप पावर रूल नहीं लगा सकते, तो लाजमी आपको इस x को नीचे लेके जाना पड़ेगा और इस पे आपको ln वाला फॉर्मूला लगाना पड़ेगा। तो ये एमसीक्यू जी बड़ा फेवरेट आता है और स्टूडेंट इतनी गलती करते हैं इसके अंदर, ये आपके बोर्ड एग्जाम में भी आ चुका है।
पूरा पावर रूल देते हैं। अगर आपको याद हो ये पूरा पावर रूल है जो अभी मैंने पढ़ाया था, तीसरा रूल जो है, बस लिखते क्या है इसके आगे n equal to minus one. वो बोलते हैं कि ये पूरी चीज़ किसके बराबर है। अच्छा स्टूडेंट ये नहीं देखते आगे लिखा हुआ क्या है, वो जैसे ये देखते हैं ना वो कहते हैं कि हाँ ये तो इसके बराबर है ना, कि फंक्शन के अंदर आपने क्या किया n प्लस वन कर दिया divided by n plus one that's it plus c, ये पूरी चीज़ इसके बराबर है। हालांकि वो ये देखना भूल जाते हैं कि यहाँ पे n क्या है, माइनस वन है। अगर ये था n not equal to minus one तब आप ये वाली चीज़ लिख सकते थे। जैसे उन्होंने बोल दिया कि भाई ये वाली पूरी चीज़ का आंसर बताओ जिसमें n जो है वो नेगेटिव है, n equal to minus one है, इसका मतलब अब आप इसमें पावर रूल नहीं लगा सकते, तो ये वाला ऑप्शन भी गिवन होता है और ये गलत हो जाएगा। ये n equal to minus one पे ये वर्क ही नहीं करेगा। n equal to minus one पे क्या वर्क करेगा, एल एन वाला। कैसे कि लेट कर लो n की जगह आपने यहाँ पे माइनस वन पुट कर दिया, अब माइनस वन पे तो पावर रूल अप्लाई नहीं होता, इसको आप डिनोमिनेटर में ले जाओ, तो जब ये फंक्शन डिनोमिनेटर में जाएगा तो इसकी पावर पॉजिटिव हो जाएगी, ठीक है, और ये बिल्कुल वही फॉर्म बन गई जो यहाँ पे लिखी हुई है। अब इसका आंसर क्या हो जाएगा, l n f of x plus c. तो इस चीज़ को जहन में रखना, power rule n equal to minus one पे वर्क नहीं करता, n equal to minus one के अलावा किसी भी n वैल्यू पे वो वर्क कर रहा होता है। माइनस वन पे आप एल एन वाला फॉर्मूला यूज़ कर रहे होते हो। अच्छा जी, अब कुछ और एग्जाम्पल लेते हैं एल एन से रिलेटेड। वो लिखी हुई है यहाँ पे tangent inverse one plus x square चीज़ लिखी हुई है। अब अगेन वही बात, अब इस पूरे डिनोमिनेटर को देखो तो डेरिवेटिव काफ़ी मुश्किल है, सवाल ही पैदा नहीं होता, न्यूमरेटर में ये चीज़ मौजूद है, लेकिन आपको थोड़ा डिफरेंट करना पड़ेगा इसको। डिफरेंट कैसे करोगे, जो वन प्लस एक्स स्क्वायर है इसको आप इस तरह लिख दो, one over one plus x square, अब नीचे टेंजेंट इनवर्स एक्स लिखो। बेसिक मैथ से आपको पता होना चाहिए कि ये one plus x square tangent inverse से मल्टीप्लाई होगा, तो आपने कोई चेंजिंग नहीं की, बस डिफरेंट अंदाज में इसको लिख दिया। लेकिन ये लिखने से आपको एक चीज़ समझ आ गई कि डिनोमिनेटर में क्या है, tangent inverse x, tangent inverse का डेरिवेटिव होता है one upon one plus x square जो कि न्यूमरेटर में मौजूद है, तो इसका मतलब यहाँ पे आप एल एन वाला फॉर्मूला लगा सकते हो, तो l n tangent inverse x plus c constant of integration. और एक आखिरी देख लेते हैं फोर वाला, इसमें है x over x square plus eight d x, ठीक है। अब डिनोमिनेटर में देखो एक्स स्क्वायर प्लस एट है, एट का डेरिवेटिव तो जीरो हो जाएगा, एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव टू एक्स होगा, न्यूमरेटर में जस्ट एक्स मौजूद है, तो आप क्या करो टू से मल्टीप्लाई डिवाइड कर दो, ठीक है। अब देखो जो डिनोमिनेटर है उसका डेरिवेटिव जो है वो न्यूमरेटर में मौजूद है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा one upon two l n, जो भी फंक्शन है वो आप लिखो, plus c constant of integration. देखो अगर आपको बेसिक नहीं आती ना, आप मुश्किल सवाल नहीं कर सकते। ये बातें जो हैं ये इतनी इंपॉर्टेंट है, इतनी इंपॉर्टेंट है, आपको शायद अहमियत का अहमियत का इसका अंदाज़ा है या नहीं है, लेकिन ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये Integration की बेसिक है पूरी, ख़ासतौर पे पावर रूल, ये एल एन, ये बेसिक में आता है Integration की। अगर आपको इसके कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं, छोड़ दो, Integration नहीं कर पाओगे, मुश्किल छोड़ो, बेसिक नहीं आती, मुश्किल कर ही नहीं पाओगे आप। तो इनको आप सही तरीके से समझ लो। एग्जाम्पल मैंने बहुत ईजी दिए हैं, कोई बहुत हार्ड एग्जाम्पल्स दिए हैं यहाँ पे, वो इसलिए कि भाई हार्ड एग्जाम्पल मैं क्यों दूँ, बेसिक आपको बात समझानी है, वो ईजी एग्जाम्पल से समझ आ जाएगी। और जब आपकी बेसिक स्ट्रांग होगी इतना मसला नहीं होगा आपको मुश्किल क्वेश्चन समझने में। ये बात होगी कंप्लीट एल एन के लिए। अब कुछ सवाल मैंने कंबाइन इनके लिखे हुए हैं जिसमें कंफ्यूजन हो सकती है कि यार इसमें मैं एल एन वाला यूज़ करूँ या पावर रूल यूज़ करूँ। नॉर्मल स्टूडेंट को होती है, होनी चाहिए नहीं लेकिन हो रही होती है, तो मैं बताता हूँ कि आपको कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए यहाँ पे, और क्यों नहीं होनी चाहिए उसकी मैं रीज़न यहाँ पे बता दूंगा। जैसे पहली एग्जाम्पल लेते, अच्छा एक बात मेरे जहन में आ गई कि अगर आप एक्सरसाइज 6.3 जो है ना, सिंध बोर्ड वाले बच्चों की बात कर रहा हूँ, 6.3 का क्वेश्चन नंबर 1 जो है उसके शुरू के 8-9 पार्ट हैं जिनमें पावर रूल और एल एन वाला लग रहा है, उसको आप सॉल्व कर लो। वो कोई बड़े भी नहीं है, एमसीक्यूज में फेवरेट है, आ सकते हैं बिल्कुल, वो बेसिक है पूरी, ठीक है। 6.3 का क्वेश्चन नंबर 1 के शुरू के 9-10 पार्ट आप कर लेना, ठीक है। अच्छा जी, अब आप किस तरीके से करोगे पहला सवाल, अच्छा ये भी एक्सरसाइज का ही है, ये क्वेश्चन नंबर 6.3 का क्वेश्चन नंबर 3 का पार्ट नंबर कुछ होगा 15 14 ऐसा कुछ पार्ट आपको नजर आ जाएगा। साइन एल एन एक्स, नीचे क्या है x, cos L N x 3/2, ठीक है। अच्छा देखो, सबसे पहले जब ये पावर 3/2 आ गई ना, एल एन वाला फॉर्मूला भूल ही जाओ आप। जब पावर आ जाए ना स्क्वायर क्यूब, ज़्यादातर केसेस में भूल जाओ, ठीक है, एल एन वाला लग ही नहीं सकता। अब यहाँ पे मैं थोड़ा उसको डिफरेंट अंदाज में लिखता हूँ और फिर मैं बताता हूँ जो यहाँ पे एल एन लगाएंगे ना उनका आ, उनकी दलील क्या है एल एन लगाने की, मतलब वो क्यों एल एन लगाएंगे। पहले मैं इस एक्स को इस तरह लिख देता हूँ, एक ही बात है, इधर था एक्स मैंने बाहर लिख दिया। अब जो यहाँ पे एल एन लगाएंगे वो गलती क्या करेंगे, वो गलती ये करेंगे कि देखो एल एन वाले फॉर्मूले में मैंने बताया कि जो भी डिनोमिनेटर में लिखा हुआ है, डिनोमिनेटर में पूरा फंक्शन जो है उसका डेरिवेटिव न्यूमिनेटर में होना चाहिए। स्टूडेंट गलती क्या करते हैं, वो इसको पावर रूल से मिक्स कर देते हैं। वो समझते हैं कि एल एन वाले में आप क्या करोगे, डिनोमिनेटर में जो फंक्शन है ना उसकी बेस देखोगे आप। हालांकि मैंने ये बात नहीं बोली, एल एन के लिए आप बेस नहीं देखोगे, डिनोमिनेटर में कंप्लीट फंक्शन देखोगे और उसका डेरिवेटिव अगर न्यूमिनेटर में है तब आप एल एन वाला लगाओगे। तो यहाँ पे जो गलती करते हैं वो क्या करते हैं, देखते हैं कॉस एल एन एक्स है, अच्छा भाई कॉस एल एन एक्स का डेरिवेटिव क्या है, कॉस का डेरिवेटिव होगा माइनस साइन, ठीक है, और फिर एंगल एल एन एक्स है, इसका डेरिवेटिव हो जाएगा वन अपॉन एक्स। तो बोलेंगे भाई जो बेस है कंप्लीट डेरिवेटिव न्यूमिनेटर में मौजूद है, तो इस पर एल एन वाला फॉर्मूला लगा दो और गलत हो जाएगा आपका, ठीक है। तो अगर आप इसको कंप्लीट फंक्शन देखो तो कंप्लीट फंक्शन बड़ा मुश्किल है, मतलब अगर आप इस पर एल एन वाला लगाना चाह रहे हो ना तो स्टेप ये वाले होंगे सही, एल एन वाले फॉर्मूले के लिए आप पूरे डिनोमिनेटर को देखते हो, तो पूरा डिनोमिनेटर ये है पूरा। अब किस तरह करोगे, सबसे पहले तो पावर रूल लगाओगे ना इसके ऊपर, ये पूरी चीज़ आएगी, फिर थ्री ओवर टू में से जब आप वन कम करोगे वन अपॉन टू, फिर इस पूरी चीज़ का डेरिवेटिव लोगे, अगेन वही minus sine l n x upon x आएगा। तो पूरे डिनोमिनेटर का ये कंप्लीट डेरिवेटिव है जो कि न्यूमरेटर में मौजूद ही नहीं है। That's why यहाँ पे आप एल एन नहीं लगाओगे, यहाँ पे पावर रूल लगाओगे। और किस तरीके से लगाओगे, आपको कितने पावर रूल के ऐसे सवाल मिलेंगे जिसमें फंक्शन जो है वो डिनोमिनेटर में होता है, आपको उसको न्यूमरेटर में लेके जाना पड़ेगा। जैसे यहाँ पे आप ये कॉस एल एन एक्स है ना, थ्री ओवर टू है, ऊपर जाके हो जाएगा नेगेटिव थ्री अपॉन टू, और बाकी साइन एल एन एक्स और ये वन अपॉन एक्स जो है इसको इस तरह लिख दो, ठीक है। अब इस पर आप पावर रूल लगाओ। पावर रूल में हम बेस देखते हैं कॉस एल एन एक्स, ठीक है, उसका डेरिवेटिव होगा minus sine l n x over x, तो माइनस इस तरह कर दो आप। अब जो भी बेस है उसका डेरिवेटिव साथ मौजूद है, इस पे लगाना power rule, minus three over two में वन ऐड होगा, सेम पावर नीचे आ जाएगी, plus c constant of integration. दूसरे पे आ जाते हैं, ठीक है। अब इसमें असल वाला तरीका एल एन वाला यूज़ करोगे, लेकिन अगेन जो पावर रूल यूज़ करते हैं वो फंस जाएंगे यहाँ पे। कैसे कि पावर रूल जो यूज़ करते हैं वो ये टेक्निक लगाएंगे कि वन प्लस एक्स को आप ऊपर ले जाओ, ठीक है। और ये तो टेक्निक आपकी फ़ौरन फेल हो जानी चाहिए, क्योंकि मैंने बताया था पावर रूल माइनस वन पे वर्क ही नहीं करता। तो इस फंक्शन को अगर आप ऊपर लेके जाके पावर रूल लगाना चाह रहे हो तो पावर रूल लग ही नहीं सकता, पावर इसकी माइनस वन है। तो आपके पास एक ही हल है, यहाँ पे आप एल एन वाला लगाओगे। और एल एन वाला क्यों लगाओगे भाई, सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, डिनोमिनेटर में है वन प्लस एक्स, वन का डेरिवेटिव जीरो, एक्स का डेरिवेटिव वन होता है, जो कि ऊपर मौजूद है। ये टू आपके काम का नहीं है ना, टू को बाहर कर दो और इस तरह वन लिख दो। तो जो डिनोमिनेटर का डेरिवेटिव ऊपर मौजूद है तो इस पर आप लगा दो एल एन वाला formula, plus c constant of integration आ जाएगा। इसकी बात करते हैं। अच्छा, अगेन वही कॉन्सेप्ट है, इस पे पावर रूल लगना चाहिए, लेकिन जो एल एन वाला लगाएंगे वो क्या हरकत करेंगे, बेस देख रहे होंगे। एल एन वाले के लिए आप बेस नहीं देखते, एल एन वाले के लिए आप पूरा डिनोमिनेटर देखते हो, पावर रूल के लिए आप बेस देखते हो, ठीक है। तो इस पे एल एन वाला लग ही नहीं सकता, क्योंकि अगर आप इस पूरे डिनोमिनेटर को देखो तो पूरे डिनोमिनेटर का डेरिवेटिव है थ्री एक्स स्क्वायर, जो कि ऊपर आप ला ही नहीं सकते, ऊपर मौजूद ही नहीं है वो, ठीक है। तो इस पर आप पावर रूल लगाओगे, लेकिन पावर रूल में जो फंक्शन है वो ऊपर होना चाहिए, तो इसको आप ऊपर ले जाओ, ठीक है। अब पावर रूल लगा दो, माइनस थ्री में वन ऐड करो, नीचे भी माइनस थ्री में वन ऐड करो, plus c constant of integration. तो ये हो जाएगा एक्स की पावर माइनस टू, नीचे भी minus two plus c. Simplification जो भी एमसीक्यूज में होगी वो आप लोग कर लेना। एक फोर एग्जाम्पल है उसको देखते हैं और इस पर टॉपिक को वाइंड अप करते हैं।
फोर में लिखा हुआ है d x over x l n x का होल स्क्वायर। अब अगेन वही कॉन्सेप्ट है, इसको जो एल एन वाले फॉर्मूले से कंफ्यूज कर देंगे, वो यहाँ पे क्या करेंगे, वो यहाँ पे ये काम करेंगे कि इस डी एक्स को वो साइड पे कर देंगे, ठीक है। ये जो एक्स है ना नीचे, इसको इसी तरह कर देंगे जो मैंने इस वाले सवाल में बताया था, उसको कर देंगे वन अपॉन एक्स, ठीक है। अब वो कहेंगे भाई नीचे एल एन एक्स है, एल एन एक्स का डेरिवेटिव ऊपर मौजूद है, लो भाई इस पर लगा दो एल एन वाला फॉर्मूला। जो नीचे है एल एन एक्स उसका डेरिवेटिव ऊपर मौजूद है, बस फॉर्मूला कंप्लीट, आंसर लिख देंगे। हालांकि अगेन वही बात है कि भाई एल एन वाले में आप पूरे डिनोमिनेटर को देखते हो, बेस नहीं देखते। तो अगर आप इस पूरे डिनोमिनेटर को देखो तो पूरे डिनोमिनेटर का डेरिवेटिव ये आएगा इसका, ठीक है, जो कि ऊपर मौजूद ही नहीं है, आप ला ही नहीं सकते। That's why यहाँ पे आप एल एन वाला लगाओगे नहीं। आप क्या करोगे, आप इस पूरे फंक्शन को ऊपर ले जाओगे पावर रूल के लिए। तो एल एन एक्स की पावर हो जाएगी माइनस टू, ये वन अपॉन एक्स अपनी जगह पे। अब आप इस पर पावर रूल लगाओगे कैसे, जो बेस है l n x, derivative one upon x साथ मौजूद है, तो पावर रूल लगाओ आप, माइनस टू में वन ऐड करो तो माइनस वन होगा, नीचे भी minus one plus c constant of integration आ जाएगा। तो पहले मैंने अलग पावर रूल वाले आप लोगों को सवाल करवाए, फिर मैंने एल एन वाले करवाए, फिर मैंने ऐसे करवाए कि जिसमें कन्फ्यूजन हो सकती है। अब ये सारे कॉन्सेप्ट थे जो पता नहीं बीस पच्चीस मिनट जितने भी हुए हैं, हाँ बीस पच्चीस मिनट तो हो गए होंगे, उसमें मैंने बता दिए। अगर इनको आप सही तरीके से नहीं देखोगे आपको समझ ही नहीं आएगी, आप कंफ्यूज हो जाओगे, गलत कर बैठोगे। ये बेसिक है, इनको आप लोग स्ट्रॉन्ग कर लेना।